आज हम बनाने जा रहे हैं सूजी बेसन के दानेदार और बहुती सॉफ्ट लटू इन लटूओं को हम बिना चाशनी के बनाएंगे तो यदि आपको चाशनी बनाना मुश्किल लगता है तो इस प्रकार से लटू बनाने में आपको कोई परेशानी नहीं होगी और इन लटूओं की खास बात ये भी है कि इन्हें महिने बर्तक स्टोर भी किया जा सकता है पर यकीन वानिये ये लटू इतने टेस्टे बनते हैं कि स्टोर करने के लिए लटू बचेंगे ही नहीं तो फ्रेंट्स रेसिपी शुरू करने से पहले आप से एक छुटी से रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि यदि मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लेगे तो मेरी और भी वीडियोस देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेर करना भी ना भूलें इन लडों को बनाने के लिए सबसे पहले ले लेंगे हम एक कप सूजी सूजी आप बारीक या मोटी कोई भी ले सकते हैं सारे इंग्रेडेंट्स मापने के लिए आप या तो कोई कटोरी ले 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 या फिर इस तरह का मेजरेंग कप इस्तमाल कर सकते हैं साथी सूजी के साथ हम लेंगी बेशन तो मैं यहाँ पर इस्तमाल कर रहे हूं टाटा संपन का बेशन जो 100% चनादाल से बना है तो जिस कब से हमने सूजी को मापा था उसी कब को माप कर हम ये एक कब बेशन ले लेंगे अब हम इसी cup को माप कर ले लेंगे घी तो यहां पर एक cup ही हमने melted घी लिया है तो यह एक चोटाई cup की हम भी डाल देंगे बाकी घी हम बाद में इस्तमाल करेंगे सूजी और बेशन को अब घी के साथ अच्छे से mix कर लेंगे तो जैसे ही हम mix करेंगे तो सूजी बेसन में गी का अच्छा moisture आ जाएगा यहाँ पर मैंने सूजी और बेसन दोनों का इस्तमाल किया है आप चाहें तो खाली बेसन से भी यह लटू बना सकते हैं या सिर्फ सूजी से भी बना सकते हैं या इन लटू को बनाने के लिए आप की हूँ काटा भी इस्तमाल कर सकते हैं लेकिन यदि आप सूजी और बेसन दोनों को मिला कर यह लटू बनाएंगे तो लटू में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा तो आप देख सकते हैं गी को हमने अच्छे से मिला लिया है काफी अच्छी मुट्टी इसके अंदर बन रही है अब हम इसके अंदर पानी डालेंगे और इसका एकदम ढीला डू बना कर तयार करेंगे पानी थोड़ा ज़्यादा मातरा में डालेंगे क्योंकि हमने इसके अंदर सूजी का इस्तमाल किया है तो सूजी को जब हम रेस्ट देंगे तो ये काफी अच्छे से फूल जाएगी तो जो डू अभी आपको बहुत डीला दिखाई दे रहा है वो काफी टाइट हो जाएगा तो सूजी को इस तरह से जब हम पानी पिला देते हैं और वो अच्छे से फूल जाती है तो लडू भी बहुत अच्छे बनते हैं और जब लडू इसके बानते हैं तो इसके जो दाने होते हैं वो बिखड़ते भी नहीं है तो यह देखे एकदम डीला दो हमने बना कर रखा है लेकिन थोड़ी देर जब हम रेस्ट देंगे तो यह काफी टाइट हो जाएगा पानी के बजाए आप दूद का इस्तमाल भी कर सकते हैं इस डो को बनाने के लिए तो यहाँ पर आदा कप पानी लेकर मैंने इसका डो तयार किया है तो अब हम इसे कवर करके छोड़ देते हैं और 10 मिनिट के लिए रख देते हैं रेस्ट करने के लिए 10 मिनिट बाद चेक कर लेते हैं तो आप देख सकते हैं कि जो डो एकदम डीला था वो कितना टाइट हो गया है क्योंकि सुजिक काफी अच्छे से पूल गई है और एकदम टाइट डोही हमें इसका बनाना है तो एक बार एक दो मिनिट के लिए इस तरह मसलते हैं हम इसे जिगरा बना लेते हैं और अब इसे एकदम छोटी छोटी लोई तोड़कर इसे हतेलियों के बीच लेते हैं इगदम फलेट कर लेती है मैं आपको इन लडो को बनाने के लिए दो तरीके बताऊंगे जो तरीका आपको अच्छा लगए आप वो तरीका अबना सकते हैं तो एक तरीका तो यह वागी इस तरह से आप टिक्या बना लें पतली-पतली तो कुछ टिक्या मैं बना कर ब्लेड में रख लेती हूँ और इन टिक्या को अब हम घी के अंदर शेलो फ्राइ करेंगे तो ये जो घी हमने कप से लिया था उसी घी में से मैं एक चोटाइ कप से थोड़ा सा ज़्यादा गी इस पैन के अंदर डाल दूँगी गैस का फ्लेम हम लो रखेंगे लो फ्लेम पर इन टिक्या को हमें पकाना है बचा वागी हम बाद में स्वाल करेंगे तो अब ये एके करके टिक्या इसके अंदर रख देते हैं और लोग फ्लेम पर धीरे धीरे पकने देते हैं ताकि ये अच्छे से फ्राई हो जाएं और इनमें बिल्कुल कच्छापन नहीं रहे तो जब तक यहाँ पर टिक्या पक रहे हैं मैं दूसरी प्रोसेस बताती हूँ तो यदि आप इस तरह से टिक्या नहीं बनाना चाते हैं और इनमें की फ्राई नहीं करना चाते हैं तो इस प्रकार से एकदम पतली रोटी इसकी बेल लें तो बेलती समय इसके किनारे जरूर फटेंगे क्योंकि जो डो हमने बनाये हैं वो काफी हार्ड है तो एकदम पतला इसे हम बनायेंगे ताकि जब हम इसे सिखें तो इसमें बिल्कुल भी कच्चापन नहीं रहे बहुत ही जल्दी से ये सिख भी चाती है और बहुत ही अच्छी हो जाती है यदि आप बिना घीके लड़ो बनाना चाते हैं तो इस प्रकार से आप रोटी बनाकर उसे तवे पर सीख लें और फिर उसे पीस लें और बाद में उसमें चाशनी बनाकर डालते हैं पिना की के भी लट्टू इस तरह से बना सकते हैं लेकिन आज हम पिना चाशने के लट्टू बनाएंगे तो हम उसमें गी का स्थमाल करेंगे तो ये रोटी हम तवे पर रख देते हैं और लो फ्लेम पर ही इसे हम अच्छे से सेख लेंगे इधर जो टिकिया है वो एक तरफ स सिख चुकी है तो एक दो बार पलटते हुए हम इने सेखेंगे तो अभी इने पलट देते हैं ताकि उपर की साइड भी अच्छे से सिख चाहे नीचे से अब आप सोच रहे होंगे किस तरह से तो हम बेशन और सूजी को भून कर बहुत ही आसानी से लट्टू बना सकते हैं लेकिन दोस्तों जब हम इसका डो तैयार करते है तो जो सूजी अच्छे से पोल जाती है उसका बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आता है और जो लटू होते है वो बाद में जाकर कड़क नहीं होते हैं एकदम नरम और मुलायम बने रहते हैं तो इसका टेस्ट बिलकुली डि सेखना है एक साइड से रोटी काफी अच्छी से सेख चुकी है बहुत अच्छा कलर आ गया है तो दूसरे साइड से इसे ओर सेख लेते हैं इधर जो टिकिया है वो भी काफी अच्छी से सेख चुकी है तो जब आप टिकिया को अच्छी से सेख लेंगी तो इसमें बहुत जा तो बहुत ज़्यादा घी अब्सॉर्ब नहीं करेंगी तो इस की को हम गरम करके बाद में इसमाल करेंगी और ये टिक्या भी अच्छे से ठंडी हो चुकी है तो इन्हें हम तोड़ लेते हैं टिक्या को हमने तोड़का रख दिया है तो ये जल्दी से ठंडी हो जाएंगी औ और इदर रोटी भी अच्छे से सिख चुकी है तो कैस का फ्लेम ओफ कर देते हैं और इसे भी हम निकाल लेते हैं प्लेट के अंदर तो ये भूत ही खस्ता सी रोटी बन कर तयार हुई है तो इसे भी हम तोड़के रख देते हैं देखिए दोनों साइड से काफ अच्छे से सिक भी चुकी है और कितनी पतले और कितनी बढ़िया रोटी हमारी बन कर तयार हुई है इसे भी तोड़कर थंडा होने देते हैं तो दोनों तरीको से याप बहुत ही अच्छे लड़ो बना सकते हैं तो जो प्रोसेस आपको इजी लगे आप उस तरीके से लड़ो बना लें अब इसे ठंडा होने के बाद हम ग्राइंडर जार में डालेंगे और ग्राइंडर जार में इसे पीस लेते हैं यदि आपके पास मिक्सी नहीं है तो ये जो टिक्या और रोटी हमने बनाई है वो इतनी ज़्यादा खसता है कि यदि आप कोई चकला या बेलन लेकर उसे प्रेस करेंगे तब भी ये बहुत आसानी से तूट जाती है या हातों से भी आप इसे अराम से तोड़कर इसका पाउडर बना सकती है तो मैंने इसे मिक्सी में पीस लिया है इसे हम एक बोल के अंदर ट्रासफर कर लेते हैं तो आप देख सकते हैं जो इसका पाउडर बना है वो काफी नरम है, सौफ्ट है तो इसे लड़ू भी वैसे ही बनेंगे बहुत ही सौफ्ट लेकिन बहुत ही डेस्टी अब आरियात ये इसमें चीनी डालने की होती है वो आप देख सकते हैं थोड़ी दानेदार सी होती है तो जब हम लड़ू बनाते हैं तो इसी तरह की चीनी का इसमाल करते हैं तो इससे लड़ू काफी दानेदार बनते हैं टेस्टी भी बनते हैं तो या तो आप आधी BCV चीनी या इस तरह आधी refined sugar डाल सकते हैं लेकिन हम इसमें एक कप ये refined sugar ही डालेंगे क्योंकि इसका टेस्ट काफी अच्छा होता है और जो normal चीनी होती है उसके बजाए ये चीनी थोड़ी healthy भी होती है अब इसमें कुछ कटेवे dry fruits डाल देते हैं तो आप अपने मन पसंद के dry fruits इसमें अड़ कर लें फ्लेवर के लिए ilaiji powder डाल देंगे अच्छे से mix कर लेंगे इसे यदि आप ये लड़ू चीनी में नहीं बनाना चाते हैं तो आप जैगरी powder यानि जो गुर का powder होता है उसका इस्तमाल भी कर सकते हैं अच्छे से mix करने के बाद अब हम इसमें ये जो घी हमने रखा था पैन में उसे गरम करके डाल देंगे तो गरम करके डाल देंगे की तो क्या होगा की लड़ू काफी अच्छे से बाइंड हो जाएंगे और थोड़ा गी जो कप में बच गया था उसे भी हम बाद में इस्तमाल कर लेंगे अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो नॉर्मली दो कप के अंदर हम एक कप गी डालेंगे इसके अंदर तो इतना की लड़ू बानने के लिए लग जाता है ये देखे मुठ्या बंद रही है लेकिन हलकी सी इसमें कसर बागी है तो जो गी बच गया था उसे भी हम डाल देते हैं तो अभी एक दमगी परफेक्ट हो जाएगा और इस तरह से बनाई लड़ू जैसा कि मैंने बताया काफी लंबे समय तक आप इसे स्टॉर भी कर सकते हैं तो काफी अच्छे से ये बंद रहे हैं तो अब इसके लड़ू बनाना हम शुरू करते हैं तो इन लड़ूं को आप काफी ड्राइफूर्ट के साथ भी बना सकते हैं आप इसमें सुका नारियल पाउडर भी एड़ कर सकते हैं तो ये लड़ू बना कर हमने तयार कर लिया है बहुत अच्छा लड़ू बन कर तयार हुआ है तो इस तरह से सारे लड़ू हम बना कर तयार कर लेंगे तो आप भी जल्दी से ये सूजी बेशन के बहुत ये टेस्टी लटू बनाएं और कैसे बने मुझे कमेंट में लिकर जरूर बताएं तो ये एक लटू में आपको तोड़कर इसका टेक्शर दिखाती हूं तो ये बहुत ये अराम से टूट भी रहा है और बिल्कुल भी बिखरा नहीं है तो दोस्तों यदि आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक जरूर करें अपने परिवार और दोस्तों के साथ भी शेयर करें अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं इक और नहीं वीडियो के साथ तब तक हसते रहिए हसाते रहिए